सीक्वेंस एस एन दे रखी है और इस सीक्वेंस की जो टर्म है वो इस तरह से लिखी गई है, one plus minus one raise to the power n upon n, और ये ट्रू है सभी एन के लिए जो नेचुरल नंबर हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि ये जो सीक्वेंस है ये कन्वर्जेंट है या मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग या किस तरह का बिहेवियर इन चार में से वो रखती है। तो सबसे पहले हम इसके कुछ टर्म्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसको एनालाइज करते हैं। ये आपको देगा वन, अगर हम यहाँ पर वन पुट करेंगे इनका वैल्यू तो ये मिलेगा माइनस वन अपॉन वन। अगर टू वैल्यू रखेंगे तो वन अपॉन टू, फिर थ्री रखेंगे तो माइनस वन अपॉन थ्री, यानी कि एक तरह से हमें वन में ये वैल्यूज ऐड और सब्ट्रैक्ट करनी है, यानी कि ऐड करेंगे वन में ये वैल्यूज। तो जब आप वन में ऐड करेंगे तो ये वन के एक बार लेफ्ट में जाएगा, एक बार राइट में जाएगा, इस तरह से वन के अराउंड ये ऑसिलेट टाइप का ये करेगा। यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी जो लिमिट है वो तो आपकी वन होगी, सॉरी इसकी लिमिट ज़ीरो होगी और इसकी कांस्टेंट फंक्शन की या कांस्टेंट सीक्वेंस की वन होगी, तो फाइनल लिमिट आपकी वन प्लस ज़ीरो यानी कि वन होगी। यानी कि एक कन्वर्जेंट सीक्वेंस है, लेकिन लेफ्ट राइट में जाने की वजह से ना तो ये एक ही डायरेक्शन में इंक्रीज कर रहा है ना ही ये डिक्रीज कर रहा है, तो मोनोटोनिकली नहीं है लेकिन ये कन्वर्जेंट है। ऑप्शन सी आपका ट्रू होगा। Equal to two x cube minus nine x square plus seven, which of the following is true. तो एक हमें एफ एक्स यानी कि फंक्शन गिवन है और आपसे पूछा गया है कि कौन सा ऑप्शन ट्रू होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, फंक्शन के वन वन के बारे में बात गई है, कही गई है ओवर क्लोज्ड इंटरवल। यहाँ पर आपको चार इंटरवल दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन में जो है आपको minus four, sorry minus one से वन, सेकेंड इंटरवल जो है आपका टू से फोर, और ये माइनस फोर से जीरो, और ये जीरो से फोर। तो चार इंटरवल दिए गए हैं और इनमें आपको क्या तो बताना है कि वन वन है या वन वन नहीं है, यही बताना है। तो एक फंक्शन आपको गिवन है और फंक्शन, अगर हम फंक्शन का साइन चेंज देखते हैं, ये है two x cube minus nine x square plus seven. तो एक बार ये यहाँ पर साइन चेंज करा है प्लस से माइनस और माइनस से प्लस, यानी कि अगर फंक्शन का ग्राफ देखते हैं प्लस से माइनस चेंज करने का मतलब है कि ए प्लस से यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, और क्योंकि यहाँ पर निगेटिव साइन और एक बार ये ऊपर जा रहा है, तो जो भी है, मतलब मैं, मेरा ये मकसद नहीं है कि ये नीचे से ऊपर जाएगा या ऊपर से नीचे, मतलब ये दो बार एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा टू टाइम्स।
टू टाइम्स एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा, यानी कि इसके दो, यानी कि टू रियल रूट्स होंगे, रियल रूट्स। लेकिन ये एक क्यूबिक polynomial है, क्यूबिक polynomial, और क्यूबिक होने की वजह से इसके तीन रूट होंगे। लेकिन कॉम्प्लेक्स अगर रूट आते हैं तो वो पेयर में आते हैं, तो एक रूट का पेयर बन नहीं सकता, यानी कि जो लास्ट रूट होगा वो भी रियल होगा, यानी कि तीनों के तीन रूट इसके रियल होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम चेक भी कर सकते हैं कि आ, इसका एक रूट तो वन ही है, क्योंकि अगर हम x equal to one put कर देते हैं तो f x equal to zero हो जाता है। तो यहाँ पर एक रूट हमें पता चल ही जाता है उससे, और आप इसमें x माइनस वन से डिवाइड करा दीजिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में रिड्यूस हो जाएगा, और वहाँ से इसके दो रूट्स भी निकाल सकते हैं, और फिर तो मतलब फिर कुछ रहा ही नहीं कि वन वन होगा या नहीं होगा, आप बता सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि एफ एक्स था, मैं इसका f dash x find out कर लेता हूँ, तो ये क्या होगा, six x square minus eighteen x, ये हमारा एफ डैश एक्स आएगा, आया। और एफ डैश एक्स को मैं सिक्स एक्स कॉमन ले लेता हूँ, क्योंकि इस टर्म में भी है इसमें भी है, तो यहाँ से एक्स माइनस थ्री ये आया। और if f dash x equal to zero then x equal to zero और थ्री, यहाँ से आपको पता चल जाता है। तो यानी कि एफ डैश जीरो होने का मतलब है कि जो कर्व है, कर्व पर टेंजेंट, यानी कि एक तो जीरो पॉइंट पर और एक थ्री पॉइंट पर, ये जीरो और थ्री मैंने दो पॉइंट यहाँ पर ड्रॉ कर लिए हैं। तो यहाँ पर जो कर्व है वो क्या तो कप टाइप का होगा, कप या कैप टाइप का होगा, इन दो पॉइंट्स पर एक बिहेवियर होगा ही होगा उसका। यानी कि यहाँ पर फंक्शन जो है, यानी कि कर्व जो है अपना बिहेवियर चेंज करता है, यानी कि क्या तो वो इंक्रीज इंक्रीजिंग था तो यहाँ पर आके पॉइंट पर वो डिक्रीज करना शुरू कर देगा, और ऐसे ही यहाँ पर मेरा कहने का सेम मीनिंग है, ठीक है। यानी कि ये वो पॉइंट्स हैं जहाँ पर कर्व अपना बिहेवियर चेंज करेगा, यानी कि इन दो पॉइंट्स पर तो ये इस तरह का यू या कप टाइप का शेप दिखा रहा है, क्या तो मैं यू या कप इस तरह से बोलूं तो कप और कैप का यहाँ पर ये बिहेवियर है। अब मुझे जीरो और थ्री के बीच में पता चल गया है, और फंक्शन को अगर वन वन होना है तो सपोज करिए यहाँ पर जैसे कि एक कप है, कप शेप है और ये एक्स एक्सेस वाई एक्सेस है, तो हम एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो पैरेलल लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, तो इन पॉइंट्स पर सेम हाइट है, कर्व ने जो पकड़ी हुई है अपनी सेम हाइट पकड़ी हुई है, तो इसका मतलब है यहाँ पर दो इमेज यानी कि एफ एक्स वन और एफ एक्स टू सेम है, लेकिन यहाँ पर अगर हम उसको रियल लाइन पर देखते हैं तो वो सेम नहीं है। Implies x one not equal to x two, यानी कि जहाँ पर ये टेंजेंट आया है आपका जीरो, वहाँ पर आ, उस इंटरवल में तो ये वन वन होगा ही नहीं।
आ, कहने का मीनिंग है, सपोज करो यहाँ पर आपका ये आपका जीरो इसको मैं अगर जीरो पॉइंट बोल देता हूँ, जीरो पॉइंट, और ये मैं दोबारा से ड्रॉ कर लेता हूँ क्योंकि उसमें ज़्यादा वो हो गया है। तो यहाँ पर एक जीरो पॉइंट है और एक थ्री पॉइंट है। यहाँ पर जो है कर्व अपना बिहेवियर चेंज करेगा, तो बिहेवियर चेंज करेगा तो यहाँ पर हम अगर पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं तो वो इंटरसेक्ट करेगा, जैसे कि मैंने बताया, तो उसमें तो वो वन वन होगा ही नहीं, ठीक है। अब वन वन नहीं होगा तो इससे हमें क्या पता चलता है कि वन वन होने के लिए क्या तो वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होना चाहिए या डिक्रीजिंग होना चाहिए। अगर किसी इंटरवल में वो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग दोनों है तो वहां पर वन वन नहीं होगा, जैसे कि वो यू शेप में या इस तरह से कप शेप में हमने अभी आपको एक्सप्लेन किया। तो हमें जो पहला ऑप्शन था, पहले ऑप्शन में बताया गया है माइनस वन से वन, उसमें जो फंक्शन है वो वन वन है, तो माइनस वन कहीं इधर होगा और वन आपका इधर होगा। लेकिन यहाँ पर तो कर्व अपना बिहेवियर चेंज कर रहा है, यहाँ पर इंक्रीजिंग भी है डिक्रीजिंग भी है, ठीक है। इस टाइप से चाहे वो ऊपर की तरफ हो चाहे वो नीचे की तरफ हो, वो मेरा लेना देना नहीं है। आप एक केस को कंसिडर कर लीजिए, तो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग दोनों है, तो यहाँ पर तो वो वन वन हो नहीं सकता। तो पहला ऑप्शन यानी कि जो ए ऑप्शन था वो डिस्कार्ड हो गया है, क्योंकि उसमें कहा है f is one one in the interval close interval minus one से वन। फिर कहा है f is one one in the interval zero to four, zero से फोर के बीच में बात करिए तो जीरो और फोर यहाँ पर भी कर्व अपना यू शेप या कप शेप इस तरह का बिहेवियर रखता है। तो यहाँ पर क्योंकि थ्री इस इंटरवल को थ्री जो है वो टू से फोर, थ्री जो है थ्री जो है वो टू से फोर के इनसाइड आता है, तो यहाँ पर भी ये वन वन नहीं होगा, क्योंकि वन वन होने के लिए क्या कंडीशन मैंने बताया, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होना चाहिए डिक्रीजिंग होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर दोनों दोनों ही वो बिहेवियर को दिखा रहा है। फिर क्या है f is not one one in the interval minus four से जीरो, तो यहाँ पर क्योंकि इसके दो रियल रूट, तीन रियल रूट होंगे, तो एक बार तो ये इधर इंटरसेक्ट कर जाएगा इस तरह से, एक बार ये इधर इंटरसेक्ट करेगा, तो दो पॉइंट तो आपको, दो रियल रूट्स तो आपको जीरो के इधर मिलने ही मिलने हैं, ठीक है, क्योंकि वो यहाँ पर और यहाँ पर अपना बिहेवियर चेंज कर रहा है। एक इसका रियल रूट इधर मिलेगा, ठीक है, तो इसका एक ही रियल रूट इधर मिलेगा, तो इसका मतलब हमें क्या पता चला है, क्या तो ये डिक्रीजिंग ही डिक्रीजिंग है या इंक्रीजिंग ही इंक्रीजिंग है। तो यहाँ पर इस इंटरवल में वो वन वन होगा। तो माइनस फोर से जीरो में यहाँ पर लिखा है f is not one one in the interval, not की वजह से हमारा ये ऑप्शन डिस्कार्ड हो जाता है, अदरवाइज यहाँ पर वन वन होगा ही होगा। यहाँ पर क्या है, in the interval zero to four f is not one one, ठीक है, तो यहाँ पर जीरो से फोर में एफ वन वन नहीं है, तो ये वाली जो बात है ये सही हो जाती है हमारी option D, f is not one one in the interval zero to four, तो ये वाली बात भी सही हो गई। और f is not, sorry f is not, लेकिन इसमें वन वन है तो सी ऑप्शन हमारा गलत हो जाता है, ए भी गलत हो जाता है, बी भी गलत हो जाता है, तो हमारा जो राइट चॉइस है वो डी है, क्योंकि अभी जो मैंने यहाँ पर बताया था कि इससे पहले वो क्या तो इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग होगा जीरो से पहले, तो वो सिर्फ एक ही बार एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा, तो यहाँ पर आ, वो वन वन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं उसके, या श्योर हैं हम, लेकिन यहाँ पर नोट की वजह से ये सी ऑप्शन से डिस्कार्ड हो गया है। अगर इस तरह भी नहीं आया आपको समझ में तो इसका डबल, डबल डेरिवेटिव निकालिए और फिर आप इसका कॉनकेव अप कॉनकेव डाउन इस तरह से देख लीजिए। अदरवाइज जैसे कि मैंने बताया x इक्वल टू वन इसका एक रूट है ही, तो आप इसको क्या करें, एक्स माइनस वन से डिवाइड कीजिए, फिर इसका, आ, इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में रिड्यूस कर लीजिए और फिर उसके दो रूट्स निकाल लीजिए, तो तीन रूट्स आपको पता चल जाएंगे, तो उस पर आपको अच्छे से और भी प्रैक्टिस हो जाएगी। लेकिन ये एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन था और जल्दी ही हमें इसका आंसर देना है, तो इसको इसी तरह से हमें इसको प्रोसीड करना चाहिए। क्या एफ डैश एक्स इसका फाइंड आउट कीजिए, कहाँ पर एफ डैश जीरो हो रहा है ये पता कीजिए। एफ डैश जीरो होने का मतलब है क्या तो वो यू शेप या कैप शेप वो वहां पर रखता है, और अगर कोई भी इंटरवल जहां पर वो जीरो, उसका टेंजेंट जीरो हो रहा है, अगर कोई इंटरवल इसके, टेंजेंट पॉइंट को कंटेन करता है तो वहां पर वन वन नहीं होगा। हाँ, अगर इसका ये याद रखेंगे, अगर एंड पॉइंट, एंड पॉइंट अगर टेंजेंट पॉइंट की बात करें जैसे कि जीरो है और वो अगर कहता माइनस फोर से जीरो, ठीक है, तो इसमें हम एकदम और भी कुछ टेस्ट या और भी फर्दर इन्वेस्टिगेशन करते कि हाँ यहाँ पर ये है, लेकिन सपोज करो जीरो इसके बीच में ही है, तब तो हम पक्का है, जैसे माइनस फोर से वन कह देता कि माइनस फोर से वन, तब तो हम श्योर हैं कि इस इंटरवल में वो होगा ही नहीं, तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे।
कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर फॉल्स है, तो हम एक एक ऑप्शन को चेक करेंगे। सबसे पहले ऑप्शन फर्स्ट, लिमिट अगर मैं इसमें डायरेक्ट पुट करता हूँ तो इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म आएगा, और अब इसमें मुझे एल हॉपिटल रूल अप्लाई करना होगा। According to L Hopital rule मुझे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की लिमिट डेरिवेटिव लेना होगा और फिर मैं उसमें लिमिट पुट करके चेक करूंगा। One upon e raise to the power x मिलेगा और इसको अगर मैं चेक करता हूँ one upon infinity tends to zero, तो ऑप्शन ए में लिमिट जीरो कही थी, इसलिए ऑप्शन ए आपका ट्रू है। ऑप्शन बी चेक करते हैं, अगर मैं इसको लिखता हूँ limit x tends to zero positive one upon x e raise to the power one upon x, अगर मैं इसमें लिमिट पुट करता हूँ डायरेक्ट तो मुझे मिलेगा zero into infinity one upon this type का फॉर्मेट, यानी कि जीरो इंटू इन्फिनिटी टाइप की फॉर्मेशन यहाँ पर मिल रही है। एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, तो मैं इसको सॉल्व करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं x को न्यूमरेटर में राइट करता हूँ, तो मैं इसको लिखूंगा एक्सप्रेशन को limit x tends to zero positive one upon x upon, ये मेन डिवाइडिंग लाइन है, e raise to the power one upon x. अब जो ये फॉर्मेशन है ये आपकी infinity raise to the power infinity by infinity format बन रहा है। अब मुझे इसमें एल हॉपिटल रूल अप्लाई करना होगा, उसके according minus one upon x square upon e raise to the power one upon x, और फिर इसका मुझे डेरिवेटिव करना होगा। Minus one upon x square से कैंसिल आउट हो जाता है और लिमिट आपका चल रहा था x tends to zero positive. जब हम इसमें लिमिटिंग वैल्यूज पुट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, one upon e raise to the power infinity और e raise to the power infinity, मतलब ये एक्सप्रेशन आपको जीरो को टेंड्स करेगा। ऑप्शन बी भी आपका करेक्ट है। ऑप्शन सी के सी को चेक करते हैं, अगर यहाँ पर डायरेक्ट लिमिट पुट करते हैं तो साइन जीरो जीरो अपॉन वन, तो वो उसमें ठीक कहा है, ऑप्शन सी भी आपका ट्रू है। तो फॉल्स स्टेटमेंट होगी आपके ऑप्शन डी। यहाँ पर ऑप्शन डी, क्योंकि आ, हम सीख कर रहे थे यहाँ पर फॉल्स स्टेटमेंट, तो ऑप्शन डी हमारा डिजायर्ड ऑप्शन होगा।
If the equation of the tangent plane to the surface z equal to 16 minus x square minus y square at the point P 136 is ax plus by plus cz plus d equal to 0, then the value of mod d is, हमें मोड d का वैल्यू फाइंड आउट करना है, यानी कि अगर हमें किसी तरह से ये पता चल जाए जो d है तो हम मोड d का वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो यहाँ पर जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसको एक बार मैं रीराइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर एक सरफेस गिवन है हमें, surface z equal to 16 minus x square minus y square. एक इक्वेशन गिवन है, equation of tangent plane, tangent plane ax plus by plus cz plus d equal to 0, ये गिवन है। एक पॉइंट गिवन है, स्पेसिफिक पॉइंट, स्पेसिफिक पॉइंट P, और जिसका कोऑर्डिनेट्स है 136। तो ये हमें गिवन है।
तो equation of tangent plane actually में अगर हम इसका मोटिवेशन देखें तो किस तरह से आता है। सपोज करो ये कुछ हमारे पास वेक्टर्स हैं, ये हमारे पास कुछ प्लेन के वेक्टर्स हैं और ये एक नॉर्मल है, नॉर्मल वेक्टर। तो ये एक पॉइंट P पर ये नॉर्मल है, तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो x naught y naught z naught है। और एक हमने स्पेसिफिक पॉइंट सपोज करिए वो यहाँ पर Q कॉल करा उसको, उसके जो कोऑर्डिनेट्स हैं x y z ये हैं। तो यहाँ पर जो इसका मोटिवेशन है, इस पॉइंट से, ये जो पॉइंट है जिसको मैं यहाँ पर डार्क कर रहा हूँ, इस पॉइंट से, यानी कि एक पॉइंट कहीं भी हो सकता है प्लेन में, इस स्पेसिफिक पॉइंट तक एक वेक्टर बनेगा, यानी कि एक वेक्टर आपका ड्रॉ होगा। और ये जो वेक्टर होगा ये नॉर्मल के साथ इसका जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो जीरो है। तो ये जो वेक्टर है, जब आपको दो पॉइंट्स गिवन है तो वेक्टर इक्वेशन क्या होती है आपकी, वेक्टर फॉर्म आपका होता है सब्ट्रैक्शन से, यानी कि x minus x naught, y minus y naught, z minus z naught, इस तरह से हम इसको वेक्टर फॉर्म कह सकते हैं इसकी। अब हमें नॉर्मल फाइंड आउट कर लें, क्योंकि ये नॉर्मल जो नॉर्मल वेक्टर है, नॉर्मल वेक्टर वो इस वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट में क्या होगा, उसका जीरो आएगा। ठीक है, ये वेक्टर और नॉर्मल वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा, तो डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा। सपोज करो ये जो नॉर्मल वेक्टर है इसको मैं ए बी सी कॉल कर देता हूं, तो इसका डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, A x minus x naught plus B y minus y naught plus C z minus z naught equal to zero. तो यही हमारी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन है। और इसको जो हम जानते हैं, यानी कि वेल नॉन जो टर्म हम यूज करते हैं इसके करते हैं इसके लिए पॉइंट नॉर्मल नॉर्मल फॉर्म, क्योंकि एक पॉइंट होता है और एक इसमें हम नॉर्मल यूज करते हैं, तो इसको हम पॉइंट नॉर्मल फॉर्म बोलते हैं। तो हमें आ, सबसे पहले नॉर्मल का नॉर्मल वेक्टर फाइंड आउट करना होगा। तो अगर जो आपको सरफेस गिवन है z equal to sixteen minus x square minus y square, मैं इसको रीराइट कर सकता हूँ z plus x square plus y square equal to sixteen. आ, ये एक तरह से, क्योंकि यहाँ पर एक तरह से ये जो दे रखा है हमें एक कांस्टेंट वैल्यू गिवन है, तो इसको हम as a scalar function scalar function use कर सकते हैं, यानी कि जैसे लेवल सरफेस लेवल सरफेस और लेवल सरफेस अगर यूज करते हैं तो हम, मैं इसको एक न्यू वेरिएबल यानी कि फंक्शन फाई से इसको डिनोट कर देता हूँ। तो ये फाई इक्वल टू हो गया z plus x square plus y square, ये हो गया है। और जो नॉर्मल होगा, क्योंकि ये सरफेस है तो नॉर्मल इस पर, इस सरफेस पर नॉर्मल क्या होगा, वो होगा ग्रेडियंट फाई। ग्रेडियंट फाई जो होता है वो हमें नॉर्मल देता है, नॉर्मल, नॉर्मल वेक्टर। तो gradient of any scalar function is a normal vector, ठीक है। तो यहाँ पर ये नॉर्मल आएगा, तो इसका नॉर्मल हम निकाल लेते हैं। Normal at a point P निकालेंगे, वो पी पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो बाद में पुट कर लेंगे हम। तो सबसे पहले partial phi with respect to x, तो ये plus partial phi with respect to y और plus partial phi with respect to z, ये हमें फाइंड आउट करना होगा। और क्योंकि ये वेक्टर होगा तो ये आई, जे और के ये इसके रहेंगे। तो यहाँ से हम निकालते हैं partial phi upon partial x, तो यहाँ से x के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो y और जो z है वो हमारा एज ए कांस्टेंट रहेगा। तो ये टू एक्स, यहाँ पर आपका टू वाई, तो ये आई कैप हो जाएगा, यहाँ पर जे कैप, और यहाँ पर जब z के रेस्पेक्ट में करेंगे तो वन आएगा, तो के कैप। अब हम यहाँ पर आ, क्योंकि एट ए पॉइंट पी निकालना है तो पी इसमें पुट कर देते हैं वन थ्री सिक्स जो हमें गिवन था। आ, इसके पी के कोऑर्डिनेट्स क्या गिवन थे हमें, स्पेसिफिक पॉइंट के वन थ्री सिक्स ही है। तो यहाँ पर हम वन थ्री सिक्स पुट कर देते हैं, एक्स की जगह वन, वाई की जगह थ्री और z की जगह सिक्स। तो हम करते हैं two i plus two into three यानी कि six j cap plus k cap. तो ये हमारा जो आ गया है ये नॉर्मल आ गया है, नॉर्मल। तो अब हमें इक्वेशन निकालना है, तो जेनेरिक पॉइंट, जेनेरिक पॉइंट उसके जो कोऑर्डिनेट हैं P O I N T, उसके कोऑर्डिनेट हमने एक्स, वाई और जी ले लिया है। तो अब हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, a x minus x naught, यहाँ पर एक्स नॉट क्या है वन, और ए का यहाँ पर ये ए का वैल्यू है, ये बी का और ये सी का, तो ए का वैल्यू टू है, तो two x minus one plus B का value six, y minus y naught यानी कि वाई नॉट का जो यहाँ पर वैल्यू है वो थ्री प्लस जी, जी का वैल्यू यहाँ पर वन, sorry A B C, यहाँ पर सी का वैल्यू आएगा तो सी का वैल्यू वन और z minus z naught, z naught का जो यहाँ पर वैल्यू है वो सिक्स इक्वल टू ज़ीरो। ये हमारी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन होगा। इसको मैं एक्सपेंड कर देता हूँ तो two x minus two plus six y minus eighteen plus z minus six equal to zero. अब इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करना है मुझे, तो two x plus six y plus z, यहाँ माइनस टू और माइनस एटीन माइनस ट्वेंटी और माइनस सिक्स, तो ये माइनस ट्वेंटी सिक्स हो गया इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पर जो आपको इक्वेशन दे रखा था वो क्या दे रखा था, a x plus b y, ये इससे कंपेयर करते हैं, a x plus b y plus c z plus d equal to zero. तो यहाँ पर जो डी का वैल्यू है वो माइनस ट्वेंटी सिक्स है, तो मोड डी का वैल्यू जो होगा वो आपका ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर देखते हैं ट्वेंटी सिक्स कौन सा हमारा है, तो जो हमारी राइट चॉइस होगी वो की ऑप्शन बी होगा। तो यहाँ पर आपको यही याद रखना है कि इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन हम फाइंड आउट कैसे करते हैं नॉर्मल पॉइंट फॉर्म की हेल्प से।
यहाँ पर डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालने के लिए सबसे पहले हमें नेबला एफ फाइंड आउट करना होगा और नेबला एफ जो इक्वल है वो है two e raise to the power two x y square i hat plus e raise to the power two x two y j hat. अब हमें इसका डॉट प्रोडक्ट लेना होगा विद यूनिट वेक्टर और कोई सा भी वेक्टर, लेकिन यहाँ पर यूनिट वेक्टर कहा है तो हम उसको ले लेते हैं। अगर मैं इसके साथ डॉट प्रोडक्ट लेता हूँ तो मुझे मिलेगा two alpha e raise to the power two x y square plus beta e raise to the power two x into two y. क्योंकि यूनिट वेक्टर हमें एट अ पॉइंट निकालना था टू कॉमा माइनस वन पर, तो मैं इसकी वैल्यू फाइंड आउट करता हूँ टू कॉमा माइनस वन पर। जो वैल्यू जो हमें यहाँ से मिलेगा वो मिलेगा two alpha e raise to the power four plus beta e raise to the power four into two into minus one. और यहाँ से जो ये आया directional derivative at the point two comma minus one दे रखा है कि ये ज़ीरो है। अगर मैं यहाँ से इक्वेशन को सेटअप करता हूँ तो मैं इससे लिख सकता हूँ two e raise to the power four alpha minus beta equals to zero, क्योंकि e raise to the power four कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता है। इसका मीनिंग हुआ कि अल्फा इक्वल्स टू बीटा होगा। अब हमें वैल्यू फाइंड आउट करना था mod of alpha plus beta, और यहाँ पर अल्फा बीटा जो कॉन्स्टिट्यूएंट हैं वो यूनिट वेक्टर के हैं। इसका मीनिंग हुआ कि Alpha square plus beta square equals to one होगा। अगर मैं यहाँ से वैल्यू फाइंड आउट करता हूँ तो ये हो जाएगा two alpha square equals to one और यहाँ से अल्फा की वैल्यू मिलेगी मुझे plus minus one upon root two. अब हमें यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू चाहिए था, अल्फा प्लस बीटा जो कि इक्वल्स है टू टाइम्स अल्फा या टू टाइम्स बीटा। और अगर मैं यहाँ पर अल्फा की वैल्यू रख देता हूँ तो अल्फा चाहे पॉजिटिव रखो निगेटिव रखो, क्योंकि आउटसाइड मोड है, तो ये वैल्यू हमें मिलेगी रू रूट टू और रूट टू का जो एब्सोल्यूट वैल्यू होगा वो क्या होगा, रूट टू ही होगा। इस तरह आपका ऑप्शन सी करेक्ट होगा। Linear transformation T R square से आर स्क्वायर पर डिफाइन है और उसके लिए जो एक्सप्रेशन दे रखा है यानी कि टी एक्स वाई वो सेंड करता है माइनस एक्स कॉमा वाई पर, तो हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें ट्रू होंगे। तो सबसे पहले हम एक एक ऑप्शन को वन बाय वन चेक करते हैं। तो linear transformation जब भी दे रखी है और उसके साथ एक्सप्रेशन है तो कोशिश करिए स्टैंडर्ड ऑर्डर बेसिस के रेस्पेक्ट में matrix रिप्रेजेंटेशन इसका लिख लीजिए। तो हमें टी वन ज़ीरो फाइंड आउट करना होगा क्योंकि स्टैंडर्ड ऑर्डर बेसिस के एलिमेंट होते हैं वन ज़ीरो और ज़ीरो वन। इसकी इमेज हमें मिलती है माइनस वन कॉमा ज़ीरो, जिसको हम लिख सकते हैं minus one E one plus zero E two और टी ज़ीरो वन ये हमें मिलता है ज़ीरो कॉमा वन, सेम एलिमेंट को रिटर्न करेगा, इसको हम लिख सकते हैं zero E one plus E two. अगर मैं यहाँ से matrix रिप्रेजेंटेशन अगर लिखता हूँ तो वो होगा minus one zero zero one. इस तरह से हमें ये मिला matrix रिप्रेजेंटेशन ऑफ टी का with standard order basis, call कर दो उसको बीटा। अब यहाँ से हमें यहाँ पर बताया गया है कि ऑप्शन ए में कि T raise to the power two K, T raise to the power two K और ऑप्शन बी में कहा गया है T raise to the power two K plus one. क्या ये टी के इक्वल या माइनस टी के इक्वल होगा k greater than equals to one के लिए? तो हम सबसे पहले इस matrix रिप्रेजेंटेशन का यानी कि स्क्वायर कर देते हैं, क्योंकि ये टी के लिए है तो टी स्क्वायर यहाँ से हमें क्या मिलेगा, वन ज़ीरो ज़ीरो वन आइडेंटिटी मिल रहा है। और अगर मैं यहाँ से क्यूब करता हूँ, क्योंकि T raise to the power two K plus one जो कि ऑप्शन बी है वो हमें ऑड देगा और ऑप्शन ए हमें इवन टर्म्स देगा एक तरह से, मतलब इवन पावर्स ऑफ टी। अगर मैं टी क्यूब फाइंड आउट करता हूँ तो वो मुझको मिलता है Minus one zero zero zero. तो अब आप यहाँ से देख सकते हैं, अगर मैं के को वन फिक्स कर दूं, के को अगर मैंने वन फिक्स किया तो टी स्क्वायर मुझे आइडेंटिटी मिलता है, ना कि टी मिलता है। तो इस तरह ऑप्शन ए आपका करेक्ट नहीं होगा। अगर मैं ऑप्शन बी को लिखता हूं तो टी क्यूब के के लिए, के इक्वल्स टू वन के लिए हमें ये माइनस टी नहीं मिल रहा है, ये मिल रहा है हमें टी और हमें चाहिए था माइनस टी। तो इस तरह ऑप्शन बी भी आपका रॉन्ग हो जाता है। अब हमें ऑप्शन सी और डी को चेक करना होगा। ऑप्शन सी और डी में कहा गया है कि रेंज ऑफ टी स्क्वायर ये प्रॉपर सबसेट है रेंज टी का, और ऑप्शन बी में कहा गया है कि रेंज ऑफ टी स्क्वायर ये इक्वल है रेंज ऑफ टी के। तो सबसे पहले अब हम इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हमें इतना तो पता ही है कि जो टी मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन हमने लिखा है उसका डिटर्मिनेंट आपका माइनस वन है, यानी कि नॉन जीरो है। अगर डिटर्मिनेंट माइनस वन है तो ये इन्वर्टिबल होगा, यानी कि वन वन ऑन टू होगा। इसका मतलब हुआ कि रैंक टी जो है यहाँ पर टू है और डायमेंशन ऑफ आर टू भी आपकी टू होती है, डायमेंशन ऑफ आर टू आपकी टू होती है। इस तरह से हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं आर टी जो है वो आइसोमॉर्फिक है आर स्क्वायर के। यहाँ पर हम इसको इक्वेशन वन बोल देते हैं और यहाँ से टी स्क्वायर जो है वो आइडेंटिटी के इक्वल था, ये हमने यहाँ पर देखा था। टी स्क्वायर आइडेंटिटी के इक्वल है, इसका मतलब है कि रैंक इसकी भी, रैंक ऑफ टी स्क्वायर यहाँ पर भी टू होगी और ये same dimension of R square के बराबर है। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि range of T square isomorphic है आर स्क्वायर के। इक्वेशन वन और टू को अगर हम मर्ज कर देते हैं तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है, रेंज ऑफ टी स्क्वायर बराबर है रेंज ऑफ टी के। इस तरह हमने देखा ऑप्शन डी आपका करेक्ट होता है, ऑप्शन सी आपका रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि ऑप्शन ए में कहा गया है कि वो प्रॉपर सब स्पेस होगा, जबकि प्रॉपर सब स्पेस नहीं है, एग्जैक्ट है।
Radius of convergence of the power series, uh, this summation n plus 1 divided by n whole square, sorry whole the power n square x raised to the power n। तो ये जो power series है इसका हमें radius of convergence find out करना है। देखिए radius of convergence find out करना है, कोई हमसे ये नहीं पूछा गया है कि इंटरवल ऑफ convergence क्या होगा, या उससे भी हम थोड़ा आइडिया चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि इंटरवल ऑफ convergence इसका क्या होगा। तो यहाँ पर सिर्फ radius of convergence की बात करी गई है, तो radius of convergence का हम इसमें डायरेक्ट फार्मूला पुट करेंगे, one upon R equal to limit U N raise to the power one upon N.
ये हम यूज़ करेंगे। तो लिमिट अगर मैं ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट में है summation u n x raise to the power n, तो तब हमारा radius of convergence क्या होता है, one upon r equal to limit u n raise to the power one upon n. तो यहाँ पर हम यही फैक्ट यूज करेंगे। तो लिमिट यू एन क्या है, n plus two divided by n raise to the power, यहाँ पर एन स्क्वायर और है, एन स्क्वायर और whole the power one upon n, power आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी कि एन स्क्वायर अपॉन एन, यानी कि यहाँ से एन आएगा, तो ये आएगा आपका लिमिट एन प्लस टू, या यहाँ पर अभी ऐसे रहने दीजिए चलिए, और ये आपका मिला एन। यहाँ से अगर हम देखते हैं तो ये क्या मिलता है, limit n tends to infinity, यहाँ पर ये चल रहा है, यहाँ पर क्या है, अगर हम इसको देखें one plus two by n raise to the power n. अब देखिए अगर हम इन्फिनिटी पुट करते हैं तो यहाँ पर ये ज़ीरो हो जाता है, यानी कि one raise to the power infinity type का आता है, one raise to the power infinity एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। और जब आपका इनडिटर्मिनेट फॉर्म इस टाइप से आए और यहाँ पर जो है यानी कि c times f x one plus और ये आपका जी एक्स हो, और ये फॉर्म किस फॉर्मेट में आए, one raise to the power infinity, तो ये क्या होता है, ये होता है c into g x into f x, क्योंकि यहाँ पर ये, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा है वन अपॉन मल्टीप्लाई हो जाएगा g x into f x, तो ये क्या होगा, यहाँ पर टू है तो two into n into one upon n, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से आएगा आपका e raise to the power, sorry मैंने यहाँ पर ये भूल गया, e raise to the power two, तो यहाँ पर इसका जो लिमिट होगा होगा e raise to the power two, direct आप यूज करेंगे। और ये चल रहा है हमारा one upon r equal to e raise to the power two, तो आर क्या हो जाएगा वन अपॉन ई स्क्वायर, यानी कि radius of, radius of convergence जो है one upon e square option D है। बाय मिस्टेक आप वन अपॉन आर का जो वैल्यू था वो आया था वन अपॉन ई स्क्वायर यहाँ पर, तो ये मिस्टेक आप ना कर दें कि आप डायरेक्ट जो आया उसी को यूज़ कर लें, उस हिसाब से आप ऑप्शन ए टिक कर जाएँगे, जबकि इसका जो करेक्ट आंसर है वन अपॉन ई स्क्वायर है। तो जो वन अपॉन आर की वैल्यू आई थी उसका रेसिप्रोकल भी करना है, ये याद रखें क्योंकि एग्जाम में बहुत मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट इसी फैक्ट में, मतलब उनको क्वेश्चन आने के बावजूद भी वो उसका क्रेडिट नहीं ले पाते हैं।
हमें ए एन एक सीक्वेंस दे रखी है, पॉजिटिव रियल सीक्वेंस, और यहाँ पर एल दे रखा है, जो लिमिट है वो A N plus one upon A N की है, और आपसे पूछा गया है कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी ट्रू होगी। यहाँ पर चार स्टेटमेंट आपको दे रखी है। तो अगर इस तरह से है और इस सीक्वेंस की हेल्प से अगर हम कोई सीरीज फॉर्म करते हैं, यानी कि समेशन ए एन, तो ये जो ये जो सीरीज है, क्योंकि ये पॉजिटिव टर्म सीरीज होगी, और पॉजिटिव टर्म सीरीज को अगर हम रेशियो टेस्ट के हेल्प से उसकी कन्वर्जेंस चेक करते हैं तो किस तरह से करेंगे। अगर limit A N plus one upon A N, अगर मान लीजिए ये एल है और एल लेस देन वन है, उस केस में रेशियो टेस्ट से हम ये कह सकते हैं कि ये सीरीज कन्वर्ज करेगी, और कन्वर्जेंट सीरीज के लिए ये जरूरी हो जाता है कि लिमिट ऑफ ए एन यहाँ पर ये जीरो होगा। तो यहाँ पर एल पर कंडीशन आई कि एल लेस देन वन होगा और ए एन पर कंडीशन आई कि उसकी जो लिमिट है वो जीरो होगी। इस तरह से हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करा with the help of series concept, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
सम दे रखा है convergent series summation A N का, और आपको यहाँ पर टी एन टर्म्स आपको डिफाइन करी गई है और आपसे पूछा गया है कि समेशन टी एन क्या होगा। तो अगर हमें टी एन समेशन निकालना है और टी एन डिफाइन किया गया है A N plus A N plus one plus A N plus two, तो यहाँ पर समेशन एक तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, यानी कि summation of A N plus B N को हम लिख सकते हैं summation A N plus summation B N. अगर हम इस आइडिया को यूज़ करते हैं तो मैं समेशन टी एन को लिख सकता हूँ summation A N plus summation A N plus one plus summation A N plus two, और समेशन तीनों ही समेशन एन इक्वल्स टू वन से इन्फिनिटी तक रन हो रहे हैं। ये भी एन इक्वल्स टू वन से इन्फिनिटी, ये भी वन से इन्फिनिटी। अब आपको यहाँ पर एस दे रखा है, S equals to summation A N. अगर मैं इस चीज को यूज करना चाहता हूँ यहाँ पर, तो ये लास्ट टू टर्म्स जो summation A N plus one और ए एन प्लस टू लिखा गया है, इसको मैं चाहता हूँ कि सेम फॉर्मेट ए एन के फॉर्मेट में लिख पाऊँ। तो मैं क्या करूँगा, अगर मुझे लिखना है summation A N, N is फ्रॉम वन टू इन्फिनिटी। इसको मैं लिखता हूँ क्योंकि यहाँ से हमें जो सीरीज है वो कुछ इस तरह से मिलेगी, A two plus A three. अगर मुझे फर्स्ट टर्म भी लेना है तो फर्स्ट टर्म को ऐड करना पड़ेगा और फर्स्ट टर्म को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो इसको मैं अब लिख सकता हूँ समेशन ए एन एन वन से इन्फिनिटी, और मैंने इसमें एक टर्म को ऐड किया है तो एक को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, और अगली वाली सीरीज को भी मैंने इसी तरह से लिखा A N minus A one minus A two. यहाँ पर टू टर्म्स को ऐड और सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत होगी। अब मैंने यहाँ पर सीरीज टी एन को, सीरीज जो टी एन थी उसको लिखा three times summation A N minus two times A one minus A two, और यहाँ पर समेशन ए एन को दिया गया है यानी कि वो एस है, three times S minus two times A one minus A two. आप यहाँ पर देख सकते हैं three S minus two times A one minus A two, option D आपका यहाँ पर करेक्ट होगा।
Let M be a real 6 by 6 matrix. Let 2 and minus 1 be two eigenvalues of M. If M raised to the power 5 equal to AI plus BM, where AB belongs real number, then A equal to 10, B equal to minus 1, यानी कि A और B की वैल्यू क्या होगी, एक्चुअली आपसे ये पूछा गया है। तो अगर कोई M एक सिक्स बाय सिक्स का matrix है, यानी कि स्क्वायर matrix है ऑर्डर सिक्स का, और इसकी दो आइगन वैल्यू हैं टू कॉमा माइनस वन। साथ ही साथ आपको एक रिलेशन गिवन है m raise to the power five equal to A I plus B M. तो देखिए ये m जो है, अगर मैं सारे के एक साइड ले आऊं या ऐसे ही रहने दूं, तो मैं अगर m को एक वेरिएबल कंसिडर कर लूं तो यहाँ पर ये इक्वेशन यानी कि polynomial है m में, यानी कि एक polynomial इक्वेशन है, तो m इसका रूट है क्योंकि m इसको सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं इसको इस तरह से लिख दूं x की power five a plus b x, तो यहाँ पर अगर इसको मैं इस तरह से लिखता हूँ तो m इसको सेटिस्फाई कर रहा है, यानी कि यहाँ पर कैले हैमिल्टन थ्योरम का हम डायरेक्ट यूज करने के बाद ये लाइन लिखी गई है। हम इसको ऐसा कंसीडर कर सकते हैं कि after using Cayley Hamilton theorem M satisfying this, so M is the
Sorry, this is the characteristic equation. तो ये अगर कैर इक्वेशन है तो कैर इक्वेशन को इसके जो आइगन रूट्स हैं वो इसको सेटिस्फाई करेंगे। तो यहाँ पर मैं इनको पुट कर दूंगा, तो two raise to the power five a plus b into two, और ऐसे ही यहाँ पर minus one raise to the power five equal to a plus b minus one. तो यानी कि दो इक्वेशन आपकी डेवलप हो गई हैं और ए और बी में है, यानी कि two equation in two variable, variable आपके ए और बी हैं, तो आप इनको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। A plus two times b और ये minus one equal to a minus b, दोनों को आप सब्ट्रैक्ट करा दीजिए, तो यहाँ पर ये प्लस ये plus thirty three equal to three b, तो बी का जो वैल्यू है वो आपकी वन इलेवन आ जाता है। थ्री को इसको कैंसिल आउट करेंगे थर्टी थ्री से, तो थर्टी थ्री को जब थ्री से कैंसिल आउट करेंगे तो इलेवन मिलेगा आपको क्वोशेंट, यानी कि बी का जो वैल्यू है वो इलेवन आ गया है। तो देखिए यहाँ पर टेन है, ये डिस्कार्ड हो जाता है, यहाँ पर ये माइनस इलेवन है, ये डिस्कार्ड हो जाता है, तो पॉसिबल ये और ये है। अब कंफर्म कर लेते हैं, यहाँ पर वैल्यू पुट करके देख लेते हैं। आ, जो हमारा था minus one equal to a minus b, और बी का वैल्यू इलेवन है ए, तो ए का वैल्यू आपका हो जाता है टेन, तो हमारा ए कंफर्म हो जाता है, ए का वैल्यू टेन तो ये है और यहाँ पर ये माइनस है तो ये डिस्कार्ड हो जाता है, तो ओनली ऑप्शंस ए ट्रू। तो यहाँ पर ए का वैल्यू टेन और बी का जो वैल्यू है वो इलेवन है। और हमने ये लाइन जो लिखी है ये हमने ये मान के लिखी है कि एम इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो after using Cayley Hamilton theorem we can write this. तो इसका कैर इक्वेशन ये होगा, क्योंकि हमने इसको सेटिस्फाई किया तो इसका कैर इक्वेशन ये होगा उसके रिगार्डिंग। और फिर हमने ये जो गिवन आइगन रूट्स दे रखे थे वो इसमें पुट कर दिए। Let M be n by n और n greater than equal to two non zero real matrix, यानी कि एक m matrix गिवन है आपको टू बाई टू ऑर्डर का और m not equal to zero with, यानी कि इसके साथ एक कंडीशन दी गई है with m square equal to zero, यानी कि एम स्क्वायर यानी कि एम तो नॉन जीरो है और उसका स्क्वायर यानी कि नेक्स्ट पावर ही उसको नल matrix कर देती है, यानी कि एक निलपोटेंट matrix है। एम जो है वो एक निलपोटेंट matrix है।
Nilpotent matrix with index two या ऑर्डर ऑफ निलपोटेंसी टू आप ये कह सकते हैं। Then alpha is only eigen value of m plus alpha i और m माइनस अल्फा आई, यानी कि m plus m plus minus alpha i का कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपसे पूछा गया है। यहाँ पर आप देखिए प्लस माइनस या alpha i plus minus m, इस तरह से आपके आपका कॉम्बिनेशन पूछा गया है कि इसके आइगन वैल्यू क्या होंगी, अल्फा होगी या माइनस अल्फा होगी या नहीं होगी। तो आप जानते हैं कि निलपोटेंट matrix है और निलपोटेंट matrix के ऑल आइगन वैल्यू जीरो, तो इसकी जो आइगन वैल्यू है एम की वो दो होंगी, यानी कि जीरो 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 और रिपीटेड है, ठीक है, ये टू टाइम्स रिपीटेड है। तो आप एक थ्योरम याद रखेंगे कि अगर m के आइगन वैल्यू लैम्डा आई हैं तो m plus alpha times i की जो आइगन वैल्यू है वो लैम्डा आई प्लस अल्फा से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर m की जो आइगन वैल्यू है वो ज़ीरो है, तो m प्लस अल्फा आई की वैल्यू ज़ीरो प्लस अल्फा और नेक्स्ट भी ज़ीरो प्लस अल्फा, यानी कि अल्फा अल्फा हो गई है। तो यहाँ पर कहा है alpha is the only eigen value of this and this. देखिए alpha m plus alpha i की तो है, लेकिन m माइनस अल्फा आई की जो आइगन वैल्यू है जीरो माइनस अल्फा यानी कि माइनस अल्फा है, लेकिन यहाँ पर कहा है कि अल्फा दोनों की आइगन वैल्यू है, तो इसलिए ये ऑप्शन डिस्कार्ड हो जाते हैं। ऐसे यहाँ पर पूछा जाता है alpha is the only eigen value of m plus alpha i और अल्फा आई माइनस एम। तो यहाँ पर अल्फा जो था फर्स्ट वाले की तो आइगन वैल्यू थी और सेकंड वाले की आइगन वैल्यू क्या होगी, अल्फा माइनस जीरो यानी कि अल्फा, तो ये ऑप्शन ट्रू हो जाता है क्योंकि अल्फा दोनों की आइगन वैल्यू हो जाता है। Minus alpha is the only eigen value, ठीक है, दिस एंड दिस, तो माइनस अल्फा इसकी आइगन वैल्यू नहीं, वो तो अल्फा है, तो ये डिस्कार्ड हो जाता है। ऐसे minus alpha is the only eigen value of this and this, क्योंकि इसी का नहीं है तो इसलिए ये ऑप्शन भी डिस्कार्ड हो जाता है। तो बस आपको ये याद रखना है कि अगर m की आइगन वैल्यूज लैम्डा आई है तो m प्लस लैम्डा आई की जो आइगन वैल्यूज हैं वो लैम्डा आई प्लस अल्फा या alpha i plus minus m की जो आइगन वैल्यू होंगी वो alpha plus minus lambda i, यानी कि कॉम्बिनेशन की जो आइगन वैल्यू होगी वो उसी तरह से आप प्लस माइनस करके निकाल सकते हैं इस थ्योरम को यूज करके, और इसको हमने सॉल्व किया।
Matrix एम दे रखा है जिसका साइज है फोर बाई थ्री और standard ordered basis E one E two E three दे रखा है।
तो हमसे पूछा गया है, ये स्टैंडर्ड ऑर्डर बेसिस है आर थ्री का, आपसे पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर ट्रू होगा। ऑप्शन ए, बी, सी और डी में रैंक दे रखी है एम की। तो आप जानते हैं matrix एम का जो साइज है वो फोर बाई थ्री है, तो इसकी जो रैंक होगी वो थ्री से एक्सीड नहीं कर सकती है, यानी कि नंबर ऑफ कॉलम्स और नंबर ऑफ रो में जो मिनिमम होता है कभी भी उससे एक्सीड नहीं करते है, यानी कि मिन फोर थ्री का जो होगा वही एटमोस्ट रैंक हो सकती है। पहले ऑप्शन में कहा गया है कि अगर एम की रैंक वन है तो जो सेट होगा M E one M E two, क्या वो लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट होगा? तो सबसे पहले एक रिजल्ट रिकॉल कर लेते हैं कि अगर किसी सेट में ज़ीरो वेक्टर या ज़ीरो एलिमेंट आ जाता है तो वो सेट डिपेंडेंट हो जाता है। तो हम ये देखेंगे कि क्या एम ई वन और M E two zero vector या ज़ीरो एलिमेंट तो नहीं बना रहे हैं। अगर बना रहे हैं तो हम इसको डायरेक्टली कह सकते हैं कि ये सेट लीनियरली डिपेंडेंट होगा। अगर रैंक वन है इसका मतलब हुआ कि इसमें सिर्फ एक नॉन ज़ीरो एंट्री है और वो हम मान लेते हैं कि क्योंकि इसका साइज है फोर बाई थ्री, तो हम ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो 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 सारी एंट्रीज हम ज़ीरो बना देते हैं, बस एक लास्ट एंट्री हमने वन बना ली है। अब मैं इसके साथ ई वन लूँ या मैं ई टू लूँ, मल्टीप्लाई करने पर मुझे जो मिलेगा वो दोनों ही केस में ज़ीरो एलिमेंट मिलेगा, यानी कि ये लीनियरली डिपेंडेंट हो जाएगा। ऑप्शन ए हमारा ट्रू नहीं है। आप देख सकते हैं किस तरह से होगा, क्योंकि सारी एंट्रीज जो ई वन की एंट्री होंगी वो किस तरह से होंगी, वन ज़ीरो ज़ीरो, इस तरह से हमारा ई वन एलिमेंट होगा तो वो आपको ज़ीरो वेक्टर दे देगा। अगर रैंक आपकी टू हो जाए, तो अगर रैंक टू है तो मैं किस तरह से matrix को फॉर्म करूंगा। पहला मैंने ज़ीरो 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 लिया, दूसरी रो भी मैंने ज़ीरो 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 ली, तीसरी रो में मैंने एक नॉन ज़ीरो एलिमेंट मान लीजिए ये ले लिया और लास्ट रो में एक ये। अब मैं यहाँ पर अगर ई वन के साथ इसको ऑपरेट करता हूँ वन ज़ीरो ज़ीरो या मैं ज़ीरो वन ज़ीरो के साथ ऑपरेट करता हूँ, तब भी जो मुझे रिजल्टेंट matrix मिलेगा या रिजल्टेंट वेक्टर मिलेगा वो आपका ज़ीरो कंटेन करेगा। ऑप्शन बी भी आपका फॉल्स हो जाता है क्योंकि वो डिपेंडेंट हो जाएगा। अगर मैं ऑप्शन सी को चेक करता हूँ, ऑप्शन सी में कहा गया है कि रैंक अगर टू है तो एम वन और एम थ्री उसके लिए
मैंने एक non zero element first row में कंसीडर कर लिया है। आप यहाँ पर कलर में चेंज कर देता हूँ तो रेड पेन से आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने वन ले लिया है और सेकंड एलिमेंट ई थ्री मुझे लेना है तो मैंने यहाँ पर वन ले लिया है और लास्ट एलिमेंट को ज़ीरो बना दिया है। अब मैं इस पर एम वन और M three zero zero one अगर अप्लाई करता हूँ तो फिर से ये मुझे इसको मैं इसके साथ लूँगा ज़ीरो, इसको इसके साथ लूँगा ज़ीरो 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 और जैसे मैं इसको इसके साथ लूँगा ज़ीरो, यहाँ पर वन आ जाएगा, क्योंकि एक एलिमेंट आपका ज़ीरो कंटेन करेगा तो इसलिए ऑप्शन सी भी आपका फॉल्स हो जाएगा। आप देख सकते हैं एम ई वन इस केस में जब हमने इस तरह से matrix को कंसीडर किया है उस केस में आपका ज़ीरो एलिमेंट आ रहा है। अगर ज़ीरो एलिमेंट आ रहा है तो लीनियरली डिपेंडेंट हो जाएगा। अगर rank थ्री हो जाए तो ये लीनियरली इंडिपेंडेंट हो जाएगा। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। एस एन और टी एन डिफाइन कर रखा है और आप देख सकते हैं एस एन और टी एन दोनों ही ऑल्टरनेट पॉजिटिव और नेगेटिव टर्म्स आएंगी। आपसे पूछा गया है कि अगर हम एस एन और टी एन से सीरीज बनाएं तो वो जो सीरीज होंगी क्या एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट होंगी या कंडीशनली कन्वर्जेंट होंगी, इसका हमें आंसर करना है। तो सबसे पहले हम एस एन सीरीज को चेक कर लेते हैं। तो सीरीज एस एन को अगर मैं लिखता हूं तो मैं इसको लिख सकता हूं summation minus one raise to the power n upon two raise to the power n plus three, और ये एक ऑल्टरनेट सीरीज है और ऑल्टरनेट सीरीज को सीरीज की अगर हमें convergence चेक करनी है, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट मींस कन्वर्जेंट होता है, तो सबसे पहले हम इसके एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट चेक करेंगे। उसके लिए सबसे पहले मैं इसको पॉजिटिव टर्म सीरीज में रिड्यूस कर देता हूं, तो मैं इसको लिख सकता हूं one upon two raise to the power n plus three, और ये जो सीरीज है ये एक तरह से इक्विवेलेंट आप कह सकते हैं summation one upon two raise to the power n के है, और ये एक ज्योमेट्रिक सीरीज है जो कन्वर्स करती है क्योंकि इसका जो कॉमन रेशियो है वन अपॉन टू है, यानी कि कॉमन रेशियो सी आर ये आपका लेस देन या मोड कॉमन रेशियो का वन से कम है, इसलिए कन्वर्स करेगी। आप इसको कह सकते हैं कि एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट है, हेंस कन्वर्जेंट है। इसका मीनिंग हुआ कि ऑप्शन ए आपका ट्रू है। एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट और कंडीशनली कन्वर्जेंट में क्या डिफरेंस है, सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ। एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट का मीनिंग है अगर हम सीरीज की टर्म्स को पॉजिटिव कर देते हैं और उसकी convergence चेक करते हैं, अगर वो कन्वर्जेंट आ जाता है तो हम उसको एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट कह, कह सकते हैं। कंडीशनली कन्वर्जेंट क्या है, अगर जो गिवन सीरीज है, सपोज करो समेशन यू एन अगर एक सीरीज है, अगर ये कन्वर्स करती है लेकिन अगर मैं series summation one upon U N इसको यानी कि पॉजिटिव टर्म सीरीज को अगर मैं चेक करता हूं और वो डाइवर्स करती है तो हम इसको कंडीशनली कन्वर्जेंट कहेंगे। अब मैं टी एन की कन्वर्जेंस या कंडीशनली कन्वर्जेंस चेक करूंगा तो यहाँ पर हमें जो टी एन दे रखा है वो दे रखा है minus one raise to the power n upon four n minus one, और इसके हेल्प से अगर मैं पॉजिटिव टर्म सीरीज कंसीडर करता हूं तो वो मैं लिख सकता हूं summation one upon four n minus one. ये मेरी टी एन सीरीज को पॉजिटिव टर्म सीरीज में कन्वर्ट करने पर ये मिलता है, और ये जो इक्विवेलेंट है आप इसको कह सकते हैं वन अपॉन फोर एन इसके है, या आप इसको भी कह सकते हैं समेशन वन अपॉन एन, और ये एक डाइवर्जेंट है यानी कि इसकी पॉजिटिव टर्म सीरीज कन्वर्ज नहीं करती है। अब हम चेक करेंगे क्या गिवन सीरीज यानी कि समेशन टी एन कन्वर्ज करती है या नहीं करती है, क्योंकि positive term series T N की तो नहीं कन्वर्ज कर रही है। अगर ये कन्वर्ज कर जाएगी तो हम इसको बोलेंगे कंडीशनली कन्वर्जेंट। यहाँ पर टी एन दे रखा है, अगर अब मैं टी एन को जैसे कि पॉजिटिव टर्म सीरीज मैंने बनाया था, इसमें हम लेबनिज टेस्ट को अप्लाई करेंगे। वो क्या कहते हैं कि पॉजिटिव टर्म सीरीज का जो हम यू एन है, मान लीजिए ये मेरा यू एन है पॉजिटिव टर्म सीरीज के लिए, ये एक तो डिक्रीजिंग होना चाहिए यानी कि डिक्रीजिंग सीक्वेंस होना चाहिए। One upon four n minus one आप देख सकते हैं जैसे हम एन को इंक्रीज करेंगे रिजल्टेंट डिक्रीज होगा। इसका मतलब हुआ U n greater than U n plus one, और ये ट्रू है सभी एन के लिए। और यहाँ पर लिमिट ऑफ यू एन आपकी जीरो होनी चाहिए, तो आप देख सकते हैं लिमिट ऑफ यू एन यानी कि इसकी one upon four n minus one, इसकी लिमिट जीरो है। लेबनिज टेस्ट से हम कह सकते हैं कि जो गिवन सीरीज टी एन है वो कन्वर्ज कर रही है लेकिन एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट नहीं है, तो ऑप्शन डी सही होगा क्योंकि मीनिंग हुआ इसका कंडीशनली कन्वर्जेंट। तो इस प्रॉब्लम के लिए option A and D true की है। Consider the system of linear equation this, this and this. The system is consistent if, यानी कि सिस्टम कंसिस्टेंट होगा कब, अगर ये ऑप्शंस गिवन है तो। तो इसके लिए जब भी आपको सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन के लिए पूछा जाता है और उसके जो कॉफिशिएंट हैं उस पर रिलेशन पूछता है कि कब कंसिस्टेंट होगा इनकंसिस्टेंट होगा, तो आपको सबसे पहले ऑगमेंटेड मैट्रिक्स कंसिडर करना चाहिए और फिर उस पर वर्कआउट करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं इसके लिए ऑगमेंटेड मैट्रिक्स लिख देता हूँ वन वन फाइव थ्री One two m five one two four k. ये मेरा ऑगमेंटेड matrix हो गया और कोई सिस्टम कंसिस्टेंट होता है अगर ऑगमेंटेड matrix और कॉफिशिएंट matrix की रैंक सेम होती है। तो सबसे पहले मैं आ, क्योंकि ये नॉन जीरो एंट्री है तो इसके डाउनवर्ड में ज़ीरो बना देता हूँ और फिर आ, यहाँ पर ज़ीरो बनाने के बाद ये मेरी नॉन जीरो एंट्री है, इसके डाउनवर्ड में मैं ज़ीरो बना लूँगा। तो देखते हैं, पहली रो में कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ मैं और दूसरी रो को मुझे यहाँ पर डाउनवर्ड ज़ीरो बनाने के लिए इसको सब्ट्रैक्ट करना होगा। तो यहाँ पर वन आ जाएगा, एम माइनस फाइव और फाइव माइनस थ्री यानी कि टू, और इसको भी ज़ीरो बना देता हूँ मैं, ज़ीरो वन माइनस वन और के माइनस थ्री। इस तरह से मैंने फर्स्ट जो वेरिएबल है उसका यूज़ करके अदर रो से फर्स्ट वेरिएबल को एलिमिनेट कर दिया। अब मैं सेकंड वेरिएबल का यूज़ करके अदर इक्वेशन से मैं उसको एलिमिनेट कर देता हूँ, यानी कि यहाँ से एलिमिनेट कर देता हूँ। तो फर्स्ट में कोई चेंजेस नहीं, ज़ीरो वन एम माइनस फाइव और यहाँ पर टू, और इसको मैंने सब्ट्रैक्ट कराया, यहाँ पर ज़ीरो हो गया, यहाँ minus one minus m plus five यानी कि ये प्लस फोर आ जाएगा, यानी कि फोर माइनस एम, और यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कराएंगे k minus five, k minus five. तो इस तरह से आप देख रहे हैं तो आपका सिस्टम कब कंसिस्टेंट होगा, यानी कि ये अगर नॉन जीरो हो जाता है तो कोएफिशिएंट matrix और ऑगमेंटेड matrix की रैंक सेम हो जाती है, या फिर ये भी ज़ीरो हो जाए और ये भी ज़ीरो हो जाए, दोनों साथ, दोनों साथ ज़ीरो हो जाएं, अलग अलग नहीं कि बस ओनली ये ज़ीरो हो जाए, तो उस केस में आपकी रैंक दो हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया अगर ये नॉन जीरो हो जाए तो आपकी रैंक थ्री हो जाएगी और ऑगमेंटेड की भी थ्री हो जाएगी कोएफिशिएंट, यानी कि ये ऑप्शंस इम्प्लाई करता है कि सिस्टम कंसिस्टेंट होगा। लेकिन यहाँ पर कहा है कि k not equal to five, अगर k फाइव नहीं है तो यहाँ पर सपोज करो कुछ एंट्री ले ली हमने, कुछ भी ले ली फाइव को छोड़कर, तो यहाँ पर एक नॉन जीरो एंट्री आएगी। लेकिन अगर ये किसी तरह जीरो हो जाता है, यानी कि m की वैल्यू अगर हमने फोर कंसिडर कर ली तो ये जीरो हो जाएगा। उस केस में कोएफिशिएंट matrix का रैंक टू हो जाएगा और ऑगमेंटेड का थ्री होगा, उस केस में सिस्टम कंसिस्टेंट नहीं होगा। तो ये इसको कंसिस्टेंट की कंडीशन नहीं है। M इक्वल टू फोर, अगर यहाँ पर फोर हो जाए अगर ये फोर हो जाए तो यहाँ पर ये ज़ीरो हो जाएगा, लेकिन अगर ये किसी तरह से नॉन ज़ीरो हो जाए तब भी सिस्टम कंसिस्टेंट नहीं होगा, तो ये कंडीशन भी आपकी इम्प्लाई नहीं करती है। लेकिन ये अगर किसी तरह से ज़ीरो हो जाए, सिर्फ ओनली ये ज़ीरो हो जाए, अगर ये भी ज़ीरो हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है, अगर नहीं होता है तो फिर तो rank थ्री हो ही जाएगी, और अगर हो जाता है तो ये इसके लिए कंडीशन से ज़ीरो हो जाता है, और ये अगर हो जाता है किसी वजह से ज़ीरो तो rank दो हो जाएगी उस केस में भी, उस केस में इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेंगे। तो सिर्फ अगर ये यहाँ पर ज़ीरो हो जाता है तब भी हमारा सिस्टम कंसिस्टेंट हो जाएगा। लेकिन कुछ स्टूडेंट यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि वो सारे ऑप्शंस को मिक्सअप कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो की है वो की जो है आपकी ए और डी है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया इसकी rank अगर टू करनी है तो k equal to sorry four equal to m और के इक्वल टू फाइव, एक तो मेरे पास ये आया, और अगर किसी तरह से यहाँ पर ये नॉन जीरो हो जाता है तो four minus m not equal to zero, और ये कुछ भी हो तो यहाँ से आ जाता है फोर इक्वल टू एम, तो यहाँ से आपको पता चला फोर इक्वल टू एम, तो ये कंडीशन तो सही है, और साथ ही साथ फोर इक्वल टू एम और के इक्वल टू फाइव, ये दोनों को एक साथ लिखना पड़ेगा तभी आपका सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर सकता है। तो ये हमारा क्यों नहीं है, क्योंकि m तो फोर है लेकिन k फाइव नहीं है। अगर m यहाँ पर फोर हो जाए और k फाइव ना हो तब सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा, यानी कि दोनों का कॉम्बिनेशन अगर यहाँ पर होता है तो ही हम इस c को कंसीडर करते। और ऐसे ही k not equal to five, यहाँ पर m के लिए कुछ नहीं कहा गया, अगर ये एंट्री आपकी ज़ीरो हो जाती है तो हमारा तब भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर इंडिविजुअल मतलब दी गई थी m या k, कॉम्बिनेशन नहीं पूछा गया था कि m और k के। अगर इस तरह से देता कि m not equal to four और k equal to any, तो ये तब भी सही हो जाता। अगर यहाँ पर इस तरह से देता k not equal to five, k not equal to five और m not equal to four, तब भी ये ट्रू हो जाता, लेकिन ये वाली कंडीशन नहीं दी है उसने कि m फोर नहीं होना चाहिए। यहाँ पर कहा है m इक्वल टू फोर, उसके साथ यहाँ पर ये नहीं बताया गया है कि k इक्वल टू फाइव आना चाहिए, इसलिए ये कंडीशन यहाँ पर फेल हो जाती है। यहाँ पर k इक्वल टू फाइव तो m कुछ भी हो, अगर यहाँ पर m फोर हो जाता है तब भी सही है, फोर नहीं होता है तब भी सही है। तो ये कंडीशन इसलिए ट्रू है कि ये अपने सिर्फ ओनली k के लिए भी k equal to
Let a equal to limit within bracket 1 upon n square plus 2 upon n square and so on up to n minus 1 upon n square and b equal to limit n tends to infinity and within bracket 1 upon n plus 1 plus 1 upon n plus 2 and so on up to
One upon n plus n which of the following is are true, यानी कि इसमें से कौन ऑप्शन ट्रू होगा और या फॉल्स होगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए देखिए, ऑप्शन ए में ए और बी में ग्रेटर देन इनइक्वालिटी साइन है, बी में लेस देन इनइक्वालिटी साइन है। ए और बी का product natural log of two root two देता है या इनका कोशेंट एल एन रूट टू देता है, ये हमें बताना है। तो आप ए और बी में से इफ समवन, अगर कोई ये पता कर लेता है कि ऑप्शन ए ट्रू है या बी ट्रू है, तो ए और बी में से एक ही ट्रू होगा, तो यहाँ से एक चॉइस ट्रू होगा और सी और डी में से एक चॉइस ट्रू होगा। यानी कि इसमें जो करेक्ट मैक्स ऑप्शन हो सकते हैं, करेक्ट मैक्सिमम ऑप्शन वो टू हो सकते हैं। तो या तो इसमें एक ट्रू होगा या दो ट्रू होंगे, तीन या चार की हम बात ही नहीं कर सकते क्योंकि ऑप्शन से ही हमें पता चल गया है। अब हम ए और बी को फाइंड आउट कर लेते हैं इनके लिमिट, और फिर हम इजीली कंपेयर कर पाएंगे कि आखिर क्या है। तो ए इक्वल टू क्या है, limit n tends to infinity one upon n square, मैंने इसको कॉमन लिया तो इनसाइड ब्रैकेट क्या हो जाएगा one plus two and so on up to n minus one, ये मुझको मिलेगा। और यहाँ से अगर मैं इसको इवेल्युएट करूंगा तो limit n tends to infinity one upon n square, और इसमें आप फॉर्मूला अप्लाई कीजिए n minus one first natural number का सम, तो क्या होगा n minus one n upon two, और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा limit n tends to infinity one upon n square n square minus n upon two. अब यहाँ पर जो हायर डिग्री polynomial है उसका कोफिशिएंट क्या है वन, और नीचे जो हायर डिग्री polynomial है उसका कोफिशिएंट है टू, तो इसकी जो लिमिट होगी वो हाफ होगी। अगर ऐसे नहीं समझ में आया तो आप इसमें limit n tends to infinity n square common लीजिए ऊपर से one minus one upon n, और नीचे क्या है two n square, n square से एन स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा। अब इसमें आप लिमिट पुट कीजिए तो ये आपको हाफ मिल जाएगा। तो ए का वैल्यू आपको हाफ मिल जाता है। हमें अब बी कैलकुलेट करना होगा, जो कि हमारा बी क्या है, b equal to limit n tends to infinity one upon n plus one n plus two and so on up to n plus n. तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ जो मेरा बी है, बी क्या है limit n tends to infinity one upon n plus one plus and so on up to one upon n plus n, ये मेरा बी है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से आ, इसको मैं यूज करता हूँ एज ए समेशन। तो ये हो जाएगा मेरा limit n tends to infinity summation n, ये क्योंकि रिप्ले चेंजेस यहाँ हो रहे हैं, यहाँ पर वन फिर टू फिर थ्री ऐसे आएगा, आखिर एन तक आया है, तो मैं इसको आर यूज कर लेता हूँ, r equal to one to n, और ये हो जाएगा आपका एन प्लस आर। इस तरह से मैंने इसको यूज किया। इसको मैं क्या लिखता हूँ, limit n tends to infinity one upon n आप आउटसाइड लीजिए एज ए कॉमन, क्योंकि ये समेशन आर पर वेरी करता है तो वन अपॉन आर आप समेशन से आउटसाइड ले सकते हैं। Summation one upon one plus r upon n, इसका ये हो जाएगा। अब आप इसको लिख सकते हैं as a integral, definite integral, तो उसमें का आप यूज कीजिए definite integral as a summation, वो फैक्ट को यूज कीजिए। तो वो क्या होता है, वन अपॉन एन को आप रिप्लेस करते हैं डी एक्स से, आर अपॉन एन को रिप्लेस करते हैं आप एक्स से, और समेशन साइन को आप रिप्लेस करते हैं integration साइन से। और इसकी जो अपर लिमिट होती है, अपर लिमिट क्या होगी, maximum max value, max value of r upon n. तो आर के मैक्स वैल्यू यहाँ से आपको पता ही है कि एन तक जा रहा है, तो एन अपॉन एन, तो यहाँ पर वन आया है, तो इसकी जो लिमिट हो जाएगी वो zero to one, lower limit zero ही है, अपर लिमिट वन आई है। आप यहाँ से भी देख सकते हैं क्योंकि ये वैल्यू होता है b minus a upon n, तो यहाँ पर ये वन आ गया है। अब हमें इसमें क्या लिखना है, one upon one plus x d x, ये जो आएगा ये बी का वैल्यू आएगा। यहाँ से इसको फाइंड आउट करते हैं, तो यहाँ से इसको अगर इंटीग्रेट कराते हैं तो इसका क्या होगा, l n one plus x, और इसकी जो लिमिट है वो जीरो टू वन है, ये बी का वैल्यू आया, इसमें लिमिट पुट करेंगे तो एल एन टू और फिर आएगा एल एन वन यानी कि जीरो, तो बी का वैल्यू आपका एल एन टू आ गया। तो आपने यहाँ पर देखा कि ए का जो वैल्यू आया है, ए का जो वैल्यू आया है वो हाफ आया है, और जो बी का वैल्यू आया है वो एल एन टू आया है, एल एन टू। और एल एन टू का जो वैल्यू होता है zero point six nine three one four कुछ इस टाइप से होता है, और ए का वैल्यू होता है जीरो पॉइंट फाइव। अगर आप किसी स्टूडेंट को ये नहीं पता कि एल एन टू का वैल्यू क्या होता है, तो आपके पास इनबिल्ट कैलकुलेटर होगा, जो वेबसाइट होगी जिस पर आप आ, क्या बोलते हैं एग्जाम दे रहे होंगे, वहाँ से इसको फाइंड आउट कर सकते हैं और इजीली आप कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ से हमें पता चल गया है कि बी ग्रेटर है, तो ऑप्शन बी ट्रू होगा।
और ए आपका फॉल्स होगा। जैसे कि मैंने पहले बताया था कि ए एक ट्रू होगा तो दूसरा फॉल्स होगा। अब हम सिर्फ सी और डी को वेरीफाई कर लेते हैं। तो सबसे पहले प्रोडक्ट देख लेते हैं। ए और बी का जो प्रोडक्ट है वो क्या है हमारे पास, ये हाफ और ये आता है एल एन टू। ये हाफ को आप पावर में यूज कीजिए, एल एन टू की पावर हाफ, तो इसको लिख सकते हैं एल एन रूट टू, यानी कि ए बी का प्रोडक्ट जो है वो एल एन रूट टू दे रहा है हमें। तो यस, ऑप्शन सी जो है वो हमारा ट्रू होगा। अगर ऑप्शन सी ट्रू हो गया तो डी ऑटोमेटिक फॉल्स हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारी दो करेक्ट आंसर की हैं, तो की क्या हो गई हमारी, बी और सी, ये हमारी आंसर की होगी। If double integrals from 0 to 1 और 2y से 2 e raised to the power x square dx dy equal to this, then k equals। तो हमें k की वैल्यू निकालनी है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए, सबसे पहले फोकस यहाँ पर कीजिए। यहाँ पर सबसे पहले x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रल किया गया है, तो यहाँ पर जो फंक्शन है वो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और जो यहाँ पर एक्सपोनेंट है वो एक्स स्क्वायर है। तो इसका जो इंटीग्रल होता है वो टू एक्स यहाँ इंटीग्रांड में नहीं है, तो हम इसको x के रेस्पेक्ट में शुरुआत में नहीं कर सकते हैं, और अगर कोई प्रोसेस से आप कर भी पाए तो वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होगा। तो इस तरह से x के रेस्पेक्ट में इसको शुरुआत में ना करके इसका ऑर्डर ऑफ integration आप चेंज कर दीजिए, तो ये यहाँ पर एज ए ट्रीट होगा कांस्टेंट, और y के रेस्पेक्ट में करेंगे तो हमारा यहाँ पर कोई फंक्शन y का इन्वॉल्व नहीं है, यानी कि वन रहेगा, वन dy इस तरह से, तो हम उसको आसानी से इंटीग्रेट कर पाएंगे। और फिर जो एक्सप्रेशन हमें x के टर्म में ऑब्टेन्ड होगा वहां से इसको, इसका कुछ ना कुछ सिंप्लीफाइड फॉर्म मिल जाएगा और हम इसको प्रोसीड कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसका ऑर्डर ऑफ integration चेंज कर देता हूं। तो जो यहाँ पर integration में वेरिएबल इन्वॉल्व है, ये लिमिट होता है दूसरे का, यानी कि y है तो ये x का लिमिट होगा, यानी कि x इक्वल टू टू वाई और x इक्वल टू टू। तो x इक्वल टू टू वाई, यानी कि अगर x इक्वल टू टू वाई है तो यहाँ से y इक्वल टू x बाई टू मिल जाता है, यानी कि x की कोई भी वैल्यू रखूंगा y की वैल्यू से कम आएगी, यानी कि हाइट कम रहेगी। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से आपका जाएगा, यानी कि इंक्लाइन टू एक्स एक्सिस ये रहेगा। अब यहाँ पर जो ये लिमिट है और x इक्वल टू टू आपकी ये हो जाएगी, सपोज करो ये वन हो गया, ये टू हो गया, x इक्वल टू टू, और ये y इक्वल टू जीरो से y इक्वल टू वन, तो y इक्वल टू जीरो ये है और y इक्वल टू वन आपकी ये है।
तो यहाँ पर आपका जो एरिया ऑफ integration है वो किस किस लाइन से बाउंड है, एक तो इस लाइन से बाउंड है, दूसरा x इक्वल टू टू यानी कि इस लाइन से बाउंड है, और y इक्वल टू ज़ीरो, y इक्वल टू ज़ीरो आपका, आपकी ये लाइन हो जाती है y इक्वल टू ज़ीरो और y इक्वल टू वन, y इक्वल टू वन यानी कि ये लाइन। तो आप देख सकते हैं आपका जो एरिया ऑफ integration है वो ये वाला पार्ट है, यानी कि x इक्वल टू टू और x इक्वल टू टू वाई, तो ये आपके x इक्वल टू टू और x इक्वल टू टू वाई वो ये वाला रीजन हो गया इसके बीच में, और यहाँ पर इसमें आपका जो चल रहा है y वो ज़ीरो से वन तक यहाँ तक जा रहा है। अगर हम कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं इस तरह से कि हमारा integration, एरिया ऑफ integration ये वाला है या जो ऊपर की तरफ बन रहा है जिसको मैं, अ, स्टार से दिखा रहा हूँ यहाँ पर, ये वाला है, ये सॉरी क्रॉस से दिखा रहा हूँ, ये वाला है। तो यहाँ पर स्टूडेंट कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि ये लाइन रहा और यहाँ पर आप देख सकते हैं x इक्वल टू टू वाई हो गया, x इक्वल टू टू ये भी हो गया जो यहाँ पर इंटरसेक्शन है, और आपका एक तरह से ये वाला भी हो गया y इक्वल टू वन। तो आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले कर्व देखने चाहिए कि आप कौन-कौन से कर्व, तो यहाँ पर एक कर्व ये है और एक कर्व ये है, और इन कर्वों के बीच में जो दूसरा वेरिएबल है y, उसकी कांस्टेंट लिमिट जा रही है ज़ीरो से लेकर वन तक। तो यहाँ पर अगर y की लिमिट ज़ीरो से वन जाएगी, यहाँ पर अगर मैं y की जगह वन पुट कर दूंगा तो x इक्वल टू आपका जो रहेगा, अ, टू इंटू वन हो जाएगा। यहाँ पर तो टू से इधर मल्टीप्लाई करा दूंगा तो x इक्वल टू टू इंटू वन, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो हमारा ये होगा, यानी कि दो कर्व आपके ये हैं, एक ये है और दूसरा ये कर्व है। तो हमारा ये हो गया है एरिया ऑफ integration. अब इस एरिया ऑफ integration में शुरुआत में x के रेस्पेक्ट में लिया गया था, लेकिन अब हमें y के रेस्पेक्ट में लेना है, यानी कि y को वेरी कराना है, तो हम इस तरह से वर्टिकली एक स्ट्रिप कंसीडर कर लेंगे। तो ये आपकी जो जा रही है वो कहाँ से कहाँ तक जा रही है, y इक्वल टू ज़ीरो से, यानी कि यहाँ ये ज़ीरो है और ये इस लाइन तक टच कर रही है, यानी कि y पर यहाँ पर क्या वैल्यू होगा, x इक्वल टू टू। तो यानी कि इसका जो order of integration है वो y इक्वल टू ज़ीरो से और ये कर्व इस कर्व को टच कर रही है, यानी कि x बाई टू और इसमें जो कांस्टेंट लिमिट है वो x का है, यानी कि ज़ीरो से आपका टू, x कहाँ से ज़ीरो से टू तक वेरी कर रहा है, तो यहाँ पर हम शुरुआत में y के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो dy और e raise to the power x square, या इसको आप आउटसाइड यहाँ भी लिख सकते हैं e एक्स स्क्वायर, ये यहाँ पर ना लिखकर, और इसका dx। तो अब सबसे पहले हम इतने को इंटीग्रेट कराएंगे, तो इसको इंटीग्रेट कराएंगे तो यहाँ पर वन आएगा इसका integration, और फिर इसकी वैल्यू सॉरी लिमिट पुट करेंगे तो x upon two minus zero ये आएगा, फिर e raise to the power x square d x और ज़ीरो से टू। हमें ये इस तरह से एक्सप्रेशन ऑब्टेन्ड होता है, यानी कि इस ज़ीरो की कोई इंपॉर्टेंस नहीं, यानी कि सिंपली आप कह सकते हैं ज़ीरो से two x by two e raise to the power x square d x. तो आप यहाँ पर देख रहे हैं एक्स स्क्वायर यहाँ पर इन्वॉल्व है, तो इसका जो डिफ्रेंसिएशन है टू एक्स वो यहाँ पर नहीं है, सिर्फ एक्स है, यानी कि वन अपॉन टू आप आउटसाइड ले लेंगे और ये एक्स डी एक्स आपका टी से रिप्लेस कर देंगे तो e raise to the power t हो जाएगा, और तब हमारी जो लिमिट है तो यहाँ पर इसका मिल गया है, उस तरह से लिमिट ज़ीरो से फोर हो जाएगी फिर तो अगर टी के उसमें करेंगे, अदरवाइज जब आपको यहाँ पर इसका डिफ्रेंसिएशन पता ही है तो डायरेक्ट यानी कि इसका जो इंटीग्रल होगा वो होगा वन अपॉन टू, ये आउटसाइड है और यहाँ पर आपका वन अपॉन टू और है, इसको मैंने आउटसाइड लिख ले लिया, और e raise to the power x square और इसकी लिमिट वेरी कर रही है ज़ीरो से टू तक। तो यहाँ पर आया वन अपॉन फोर ई, यानी कि x की जगह टू पुट करेंगे तो two raise to the power two four, e की पावर फोर माइनस यहाँ पर ज़ीरो पुट करेंगे तो e की पावर ज़ीरो यानी कि वन। तो हमारा जो फाइनल एक्सप्रेशन आया वो ये आया, और ये जो हमें इक्वल दे रखा है ये किसके इक्वल दे रखा है कि e raise to the power four minus one, यानी कि ब्रैकेट जो है इनसाइड द ब्रैकेट वही हमें इधर भी मिल रहा है लेफ्ट और राइट में। तो k का वैल्यू क्या है, यहाँ पर k का वैल्यू वन अपॉन फोर, तो k equal to one upon four, और ये नेट टाइप का क्वेश्चन था, यानी कि इसको आपको डेसिमल में देना होगा अप्रॉक्स टू पॉइंट लिख के देता है, तो इसका वैल्यू होगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, ये क्वार्टर पार्ट है, तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव इसका आंसर होगा।
एक वेक्टर स्पेस पी ट्वेंटी से रिप्रेजेंट किया गया है और इसमें वो सारे पॉलिनोमियल्स आएंगे जिसकी डिग्री एट मोस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी हो सकती है, वो सारे polynomial जिसकी डिग्री एट मोस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी हो सकती है। तो इस तरह से इसके बेसिस में ट्वेंटी
ट्वेंटी वन एलिमेंट्स होंगे, यानी कि इसकी डायमेंशन ट्वेंटी ट्वेंटी वन होगी। अगर हम एक वेक्टर स्पेस पी एन से डिनोट करते हैं जिसमें वो सारे पॉलिनोमियल्स आते हैं जिसकी डिग्री एटमोस्ट एन है, तो उसकी डायमेंशन होती है वन एक्सीड यानी कि एन प्लस वन। इस तरह से इसकी डायमेंशन हो जाती है ट्वेंटी ट्वेंटी वन। अब डब्ल्यू इस वेक्टर स्पेस का सब स्पेस है, इसका मीनिंग साफ है कि इसकी जो डायमेंशन है वो इससे कम ही रहने वाली है, क्योंकि वी जो है वो फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें पी ट्वेंटी ट्वेंटी के वो यानी कि वेक्टर स्पेस के वो पॉलिनोमियल्स आएंगे जिसमें जो ऑड टर्म्स हैं यानी कि ऑड कोफिशिएंट वाली टर्म्स हैं वो जीरो होंगी। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं एक polynomial लिखता हूं तो वो किस तरह से होगा, ए वन और सबसे बड़ी पावर मैं ट्वेंटी ले लेता हूं, तो सबसे पहले ए नॉट, ये कांस्टेंट टर्म हो गई, या आप इसको शुरुआत में ए वन बोल दीजिए, ए नॉट बोलते हैं शुरुआत में, A naught x raise to the power twenty twenty, फिर A one x raise to the power twenty nineteen, इस तरह से हम ये आगे बढ़ते रहेंगे। और ये जो कॉफिशिएंट हैं, ये मेरा फर्स्ट कॉफिशिएंट है, फिर ये मेरा सेकंड कॉफिशिएंट है, तो यहाँ तक हमारे पास, आपके पास कितने कॉफिशिएंट आएंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी वन, इस तरह आपके पास इतने कॉफिशिएंट होंगे। अब यहाँ पर कहा गया है कि ए आई जीरोज हैं सभी ओड आई के लिए, यानी कि वन थ्री फाइव सेवन। यहाँ पर अगर हम ये देखते हैं तो ये जीरो टर्म्स होंगी इसकी, तो ट्वेंटी ट्वेंटी तक कितने ऐसे होंगे, यानी कि इसमें से मान लेते हैं हाफ इसके जीरो टर्म बन जाएंगी, यानी कि वन जीरो वन जीरो इसका हाफ होगा, तो इतनी टर्म्स जीरो हो जाएंगी जो बचेंगी, जैसे कि स्क्वायर वाली होगी, फोर वाली होगी, यानी कि x square term, x raise to the power four, x raise to the power six, ये वाली टर्म से आपका polynomial जनरेट होगा। अगर ये वाली टर्म से polynomial जनरेट होगा तो हमारे पास इसमें हाफ एलिमेंट्स ऐसे होंगे, क्योंकि इसमें एटमोस्ट डिग्री कितनी हो सकती है, एटमोस्ट डिग्री तो यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी ही हो सकती है, लेकिन उसकी डायमेंशन ट्वेंटी ट्वेंटी या ट्वेंटी वन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि हाफ एलिमेंट जीरो हो गए हैं, यानी कि अब इसमें एक एलिमेंट एक्स्ट्रा होगा जिसको हम बोलेंगे कांस्टेंट टर्म, तो इसकी डायमेंशन हो जाएगी one zero one zero plus one, यानी कि वन जीरो वन वन। अगर आपको इस तरह से समझ में नहीं आया है, क्योंकि वेक्टर स्पेस की जो डायमेंशन है वो है टू जीरो टू वन माइनस यहाँ पर कितने एलिमेंट्स जीरो हो रहे हैं, वन जीरो वन जीरो, ये एलिमेंट्स जीरो हो जाएंगे, तो बचा आपके पास वन जीरो one one. Finally W की ये डायमेंशन आ गई है। एक्सपेंडेड सीरीज का सम निकालना है। अगर इस एक्सपेंडेड सीरीज का सम निकालना है तो सबसे पहले मैं इसको कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिख लेता हूँ। One upon n, n square minus one और एन की जो वैल्यू है वो टू से इन्फिनिटी तक वेरी करेगी। ये इस सीरीज का कॉम्पैक्ट नेचर हो गया है। अब मुझे इस सीरीज का सम फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले मैं इसके टर्म्स को, जिसको मैं यू एन या ए एन से कह सकता हूँ, उसको मैं रिजॉल्व कर लेता हूँ with the help of partial fraction. तो मैं ए एन को लिख सकता हूँ one upon n, n plus one और एन माइनस वन, इस तरह से मैंने इसको लिखा। और इसको भी मैं फर्दर लिख सकता हूँ वन अपॉन एन, आउटसाइड लिख, लिख लिया मैंने इसको, और इनसाइड ब्रैकेट के लिखा मैंने n minus one minus one upon n plus one, और इसके न्यूमरेटर में टू आएगा तो इक्वल करने के लिए मैंने टू से डिवाइड भी कर दिया। अब ये परफेक्ट है और इसको मैं रीराइट कर सकता हूँ वन अपॉन टू आउटसाइड, और इसको मैंने लिखा एन, अंदर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को यूज़ किया, one upon n, n plus one. अब मैं फर्दर यहाँ पर प्रोडक्ट जहाँ पर आ रहे हैं मैं इसमें फिर से पार्शियल फ्रैक्शन को यूज़ करूँगा, तो वन अपॉन टू और इनसाइड ब्रैकेट मैं इसको लिख सकता हूँ one upon n minus one minus one upon n, और करली ब्रैकेट स्टार्ट किया। सेकेंड टर्म के लिए मैं रेस इसको रिजॉल्व कर रहा हूँ, minus one upon n plus one, इस तरह से मैंने लिखा इसको, और इसको फर्दर मैं रीराइट करके लिखता हूँ तो ये मैं लिख सकता हूँ one upon n minus one minus two upon n plus one upon n plus one. ये जो रोल है ये ए एन का है, यानी कि ए एन को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ। अब ये मुझे एक कॉम्पैक्ट नेचर में मिल गया है और इसमें अगर मैं एन की वैल्यूज रन करा देता हूँ तो मुझे क्या मिलता है। तो सबसे पहला ए टू मैं फाइंड आउट करता हूँ क्योंकि एन टू से स्टार्ट हो रहा है। One upon two inside bracket मिलेगा one upon one minus two upon two mine plus one upon three. Next bracket मिलेगा यानी कि ए थ्री हमारा होगा one upon two, one upon two minus two upon three plus one upon four. Next term हमें मिलेगी one upon two inside bracket one upon three minus two upon four plus one upon five. इसी तरह से ये चलता जाएगा हमारा जो अगर मैं ए फाइव को लिखता हूँ तो वो क्या होगा, one upon two, one upon four minus two upon five plus one upon six. अगर मैं इस पैटर्न को ऑब्जर्व करता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि जो इस तरह से डायगोनल में आ रहे हैं वो आपके कैंसिल होते चले जाएंगे। फाइनली आपको यहाँ से ये फर्स्ट टू टर्म भी आपके कैंसिल हो जाएंगी। क्या बचेगा, एक तो जो सर्कुलर पार्ट है ये बचेगा, जिसको मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन टू आउटसाइड और इनसाइड है वन अपॉन टू, और ये तीन टर्म्स आपकी बचेंगी। इसको मैं लिख सकता हूँ क्योंकि अगर ए एन होगा तो ये क्या होगा, one upon n plus one, इसको मैं लिख सकता हूँ टू अपॉन एन, और ये भी मेरा क्या होगा वन अपॉन एन। तो फाइनली मुझे क्या मिलेगा, one upon n minus two upon n plus one upon n plus one. ये जो होगा ये मेरी, अगर मैं A one plus A two plus A three निकालता हूँ तो जो सम होगा वो इसके इक्विवेलेंट होगा, यानी कि सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम मेरे पास ये आ जाता है। और सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम की अगर मैं लिमिट फाइंड आउट करता हूँ तो ये जो जहाँ पर मैंने एरो हेड को यूज़ किया है ये सारी टर्म्स जीरो को चली जाएंगी। इसका मतलब हुआ वन अपॉन फोर, और वन अपॉन फोर को मैं डेसिमल में लिख सकता हूँ जीरो पॉइंट टू फाइव, यानी कि ये जो कॉम्पैक्ट सीरीज थी या आप एक्सपेंडेड सीरीज, इसका जो सम है वो क्या होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव होगा। यहाँ पर हमें एक matrix M दे रखी है और हमें एट आई माइनस एम का क्यूब की आइगन वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। आइगन वैल्यूज फाइंड आउट कर लेंगे तो उनकी मल्टीप्लाई करके हम यहाँ पर डिटर्मिनेंट बता सकते हैं जो कि हमसे पूछा गया था। अब एक चीज याद रखेंगे, determinant of A raise to the power n equal होता है determinant of A raise to the power n के, यानी कि पहले एक्सपोनेंट कर दीजिए matrix का और फिर उसका डिटर्मिनेंट लीजिए, या पहले डिटर्मिनेंट लीजिए और फिर उसका एक्सपोनेंट ले लीजिए। उस तरह से दोनों सेम रिजल्ट आते हैं और product of eigen values determinant देती है। तो अगर किसी तरह से हम एट आई माइनस एम का आइगन वैल्यूज फाइंड आउट कर लें और उनको मल्टीप्लाई कर लें तो डिटर्मिनेंट हमें मिल जाएगा और फिर हम इस कंसेप्ट को यूज कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारा टारगेट होगा एट आई माइनस एम की आइगन वैल्यूज। तो हमें पता है कि एट आई की जो आइगन वैल्यूज होंगी वो होंगी एट, एट, एट और एट, क्योंकि यहाँ पर matrix एम का साइज फोर है, फोर बाय फोर है, स्क्वायर matrix है, तो एट एट एट, एट आई की आइगन वैल्यूज होंगी। अगर हम एम की आइगन वैल्यूज निकाल लें और उसका नेगेटिव ले लें तो माइनस एम की आइगन वैल्यूज हमें मिल जाएंगी। तो सबसे पहले एम की आइगन वैल्यूज निकालने के लिए हमें सिंप्लीफाई करना होगा एम माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू जीरो। इस इक्वेशन के हमें रूट्स फाइंड आउट करने होंगे।
अगर मैं m माइनस लैम्डा आई अगर मैं इसको लिखता हूं तो डायगोनल एलिमेंट्स में लैम्डा सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, nine minus lambda zero zero zero, यहाँ पर टू सेवन माइनस लैम्डा ज़ीरो और ज़ीरो, थर्ड कॉलम होगा seven two eleven minus lambda और लास्ट एलिमेंट होगा माइनस फाइव, लास्ट कॉलम होगा वन वन सिक्स और माइनस लैम्डा। इस तरह से हमें इसका डिटर्मिनेंट एक्सपेंड करना होगा और पुट करना होगा ज़ीरो के। अगर मैं इसका डिटर्मिनेंट लिखता हूं तो नाइन माइनस लैम्डा और सेवन माइनस लैम्डा, और मुझे यहाँ पर लिखना होगा determinant of eleven minus lambda minus five और ये हो जाएगा सिक्स माइनस लैम्डा। इसके डिटर्मिनेंट के साथ मल्टीप्लाई करना होगा इक्वल्स टू ज़ीरो। यहाँ से ये इक्वेशन मुझे क्या देती है, nine minus lambda seven minus lambda, और इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करते हैं तो हमें मिलेगा minus eleven lambda plus lambda square plus thirty और इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इस इक्वेशन को हमें सॉल्व करना होगा, यानी कि फैक्टराइज करा लेते हैं ताकि हम इजीली लैम्डा की वैल्यूज निकाल पाएँ। तो ये हो जाएगा हमें लैम्डा माइनस फाइव और लैम्डा माइनस सिक्स। यहाँ से हमें पता चल गया है कि लैम्डा आईज की जो वैल्यूज होंगी, यानी कि आइगन वैल्यू होगी नाइन, सेवन, फाइव और सिक्स। लेकिन हमें तो आइगन वैल्यू चाहिए थी माइनस एम की, तो माइनस एम की आइगन वैल्यूज क्या हो जाएंगी, minus nine, minus seven, minus five और माइनस सिक्स। अब हमें एट आई की आइगन वैल्यूज मैं फिर से लिख देता हूँ, वो हैं एट, एट, एट और एट। लेकिन मुझे तो सम की आइगन वैल्यू चाहिए थी, तो सम की आइगन वैल्यूज हो जाएंगी minus one, one, three, two. और डिटर्मिनेंट निकालने के लिए एट आई माइनस एम का डिटर्मिनेंट निकालने के लिए मैं इन आइगन वैल्यूज को प्रोडक्ट ले लेता हूं, तो वो आ जाएगा माइनस सिक्स। लेकिन मुझे तो क्यूब की आई क्यूब का डिटर्मिनेंट चाहिए था, तो इसका भी मैं क्यूब कर देता हूं, तो सिक्स का क्यूब यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, माइनस टू वन सिक्स। इसका जो हमें डिटर्मिनेंट चाहिए था वो आता है माइनस टू वन सिक्स, इसका आंसर होगा।
Let T is a linear transformation from R7 to R7 with nullity T, nullity of T equal to 2, then the minimum possible value of rank of T square. यानी कि हमें T की nullity दे रखी है, nullity of T equal to 2, तो rank nullity theorem से rank of T हो जाती है आपकी, क्योंकि ये 7 है तो ये होगी 5,
अब हमसे जो पूछा गया है वो पूछा गया है rank of T square और उसकी मिनिमम वैल्यू पूछी गई है। उसकी भी क्या पूछी गई है? मिनिमम वैल्यू। तो आप जानते हैं जो rank of rank of A B होता है वो लेस देन इक्वल टू होता है rank of A comma rank of B, rank of B. इसमें जो मिनिमम होगा उससे लेस देन होता है, यानी कि rank of product less than होता है इंडिविजुअल रैंक में मिनिमम के, ठीक है। तो और ये ग्रेटर देन होता है, ये ग्रेटर देन होता है rank of A plus rank of B minus N, यानी कि एन यहाँ पर क्या है, जो यहाँ पर प्रोडक्ट के लिए जो कॉमन फैक्टर होता है वो एन होता है यहाँ पर। यानी कि अगर ए और बी दो matrix हैं, सपोज करो m बाई एन और एन बाई पी, तो यहाँ पर जो कॉमन है वो एन है, तो यहाँ पर माइनस एन और ये हो गया rank of A B और ये लेस देन होता है min of rank A rank B. अब rank ए यानी कि यहाँ पर टी की रैंक कितनी है, यहाँ पर फाइव है, तो फाइव कॉमा फाइव, तो इसका मिन भी आपका फाइव हो जाएगा, तो five less than rank A B. A B का मीनिंग है कि आप अगर ए को भी टी कंसिडर कर लें और बी को भी टी, तो rank of T square हो जाएगा ये, rank of T square. और यहाँ पर ए और बी मैंने टी ही कंसिडर किया है, तो ए की जो रैंक है वो आपकी फाइव है, तो five plus five minus N, और यहाँ पर जो एन है वो आपका सेवन है, तो आपका क्या रिलेशन मिला, टेन माइनस सेवन यानी कि three less than equal to rank of T square less than equal to five. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैक्सिमम rank फाइव है और मिनिमम rank थ्री है, जो हमसे पूछा गया था minimum possible value of rank. तो यहाँ पर रैंक जो हो सकती है मिनिमम तीन हो सकती है। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि जो रैंक थी टी की वो फाइव थी, यानी कि लास्ट में दो जीरो रोज होंगी, दो जीरो जीरो। यहाँ पर जो फाइव रोज होंगे, अपर फाइव रोज, वो आपके कॉम्बिनेशन ऑफ जीरो और नॉन जीरो का हो सकता है, लेकिन थ्रू आउट जीरो नहीं हो सकता है, थ्रू आउट यहाँ पर दो ही रहेगा। तो जब इसको आप इसके साथ मल्टीप्लाई कराएँगे तो सेम दो रो को जो आप कॉलम वाइज कराएँगे तो एंड में दो रो यहाँ पर भी जीरो जीरो आएगी।
तो जो प्रोडक्ट है तो आप देख सकते हैं मैक्सिमम फाइव इसमें नॉन ज़ीरो रोज हो सकती हैं और जो मिनिमम है वो आप इससे बता सकते हैं, इसके हेल्प से इस तरह से नहीं बता सकते हैं कि हाँ हाँ कितना होगा, क्योंकि हम, हमें कोई पर्टिकुलर matrix हम इसके लिए यहाँ पर निकाल नहीं सकते हैं, तो इसलिए हम उसकी मिनिमम वैल्यू नहीं बता सकते, मैक्स बता सकते हैं, क्योंकि हमें जो rank है वो आप ये कह सकते हैं कि maximum number of non zero rows तो वो बता देती है, तो हम इस, इसलिए यहाँ पर मैक्सिमम rank बता सकते हैं कि कितनी हो सकती है।